गृह मंत्री की बैठक के बाद Jammu में पहुंचे हजारों सैनिक। गृह मंत्री amit shah ने शुक्रवार को Jammu Kashmir की मौजूदा स्थिति पर एक महत्वपूर्ण बैठक की। इस बैठक के बाद यह सूचना आई कि Jammu में सैनिकों की तैनाती में वृद्धि की गई है। बताते चले कि Jammu क्षेत्र में लगातार हो रही आतंकी वारदातों को देखते हुए भारतीय सेना ने वहां अतिरिक्त 3000 सैनिकों की तैनाती कर दी है। सूत्रों के मुताबिक इसी हफ्ते सेना ने Jammu क्षेत्र में एक ब्रिगेड हेडक्वार्टर, तीन बटालियन और कुछ पैरा एसएफ की टीम को भी भेज दिया है। एक बटालियन में करीब 800 सैनिक होते हैं। इसी तरह एक पैरा एसएफ टीम में करीब 40 कमांडो होते हैं। इस तरह करीब 2500 सैनिक और करीब 500 पैरा कमांडो को Jammu भेजा गया है। इसके साथ ही CAPF, central armed police force ने भी Jammu क्षेत्र में अतिरिक्त सैनिकों की तैनाती कर दी है। Jammu क्षेत्र में चार साल पहले सेना की करीब चार डिवीजन जितनी संख्या थी। यूनिफॉर्म फोर्स को एलएसी भेजने से यह तीन डिवीजन रह गई। यह अभी राष्ट्रीय राइफल आरआर की रोमियो फोर्स और डेल्टा फोर्स है। ये पूरी तरह से counter insurgency counter terrorism CICT task को देख रही है। एक फोर्स में एक डिवीजन जितने यानी करीब बारह हजार सैनिक है। UPSC के चेयरमैन manoj soni ने दिया इस्तीफा। Union public service commission UPSC के अध्यक्ष manoj soni ने निजी कारणों के चलते अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। प्रख्यात शिक्षाविद manoj soni ने 28 जून 2017 को UPSC आयोग के सदस्य के रूप में पदभार संभाला था। उन्होंने 16 मई 2023 को UPSC अध्यक्ष के रूप में शपथ ली थी। UPSC में अध्यक्ष के रूप में उनका कार्यकाल 15 मई 2029 को समाप्त होना था। हाल में पूजा खेदकर मामले की चर्चा है, लेकिन manoj soni ने बताया कि परिवीक्षाधीन आईएएस अधिकारी पूजा खेदकर का मामला सामने आने के बाद उनका इस्तीफा किसी भी तरह से संघ लोक सेवा आयोग UPSC से जुड़े विवादों और आरोपों से जुड़ा नहीं है। सूत्रों के मुताबिक UPSC अध्यक्ष ने एक काफी समय पहले ही व्यक्तिगत कारणों के चलते अपना इस्तीफा दे दिया था, जो अभी तक स्वीकार नहीं हुआ था। UPSC अध्यक्ष से पहले manoj soni doctor Baba Saheb Ambedkar open university Gujarat के वीसी के रूप में दो कार्यकाल 1 अगस्त 2009 से 31 जुलाई 2015 तक पदभार ग्रहण कर चुके हैं। Microsoft outage पर सरकार की एडवाइजरी। भारत सरकार ने दुनिया के सबसे बड़े IT outage से निपटने के लिए एक महत्वपूर्ण एडवाइजरी जारी की है। इस सलाह में उपयोगकर्ताओं को निर्देश दिए गए हैं कि वे अपने विंडोज सिस्टम को सेफ मोड या विंडोज रिकवरी एनवायरनमेंट में बूट करें। इसके अलावा यूजर्स को क्राउड स्ट्राइक पोर्टल से ताज़ा अपडेट चेक करने के लिए भी कहा गया है। केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने कहा कि इस संकट से निपटने के लिए सरकार माइक्रोसॉफ्ट के संपर्क में है। माइक्रोसॉफ्ट की एक खामी के कारण शुक्रवार को हवाई अड्डों और एयरलाइन परिचालन में बड़े पैमाने पर व्यवधान आया। विभिन्न एयरलाइंस ने यात्रियों को सलाह जारी की है। इंडिगो, स्पाइसजेट और अकासा एयरलाइंस को अपने नेटवर्क पर ऑनलाइन चेक इन और बोर्डिंग प्रक्रियाओं में दिक्कतों का सामना करना पड़ा, जिससे उन्हें ऑफलाइन माध्यमों से काम करना पड़ा। इंडिगो ने सोशल मीडिया मंच एक्स पर जानकारी दी कि उनके सिस्टम माइक्रोसॉफ्ट की खामी से प्रभावित हुए हैं, जिससे booking, check in, boarding pass तक पहुंच और कुछ उड़ानें प्रभावित हो सकती है। कंपनी ने कहा कि वे सामान्य स्थिति बहाल करने के लिए पूरी तरह से सक्रिय है और इन व्यवधानों को तेजी से हल करने के लिए माइक्रोसॉफ्ट एज्योर के साथ मिलकर काम कर रहे हैं। हरियाणा अवैध खनन में कांग्रेस विधायक पर ED का एक्शन। सोनीपत से कांग्रेस विधायक सुरेंद्र पंवार को दिल्ली से ED टीम ने हिरासत में लिया है, जिसके बाद अंबाला कोर्ट में पेश किया गया है। मिली जानकारी के अनुसार अवैध खनन मामले में यह कार्रवाई की गई है। सुरेंद्र पंवार के घर 4 जून को ED ने छापा डालकर जांच की थी, तब टीम कई कागजात ले गई थी। सूत्रों का कहना है कि अब अदालत के बाहर से ही ED की टीम ने उन्हें हिरासत में लिया। बाद में सोनीपत भी लेकर आई और बताया जा रहा है कि उसके बाद अंबाला ले जाया गया। कांग्रेस नेता इसे राजनीति से प्रेरित बता रहे हैं। प्रवर्तन निदेशालय ED ने 4 जनवरी को खनन के किसी मामले में यमुनानगर के पूर्व विधायक दिलबाग सिंह व सोनीपत में कांग्रेस विधायक सुरेंद्र पंवार के खिलाफ जांच की थी और उनके ठिकानों पर रिकॉर्ड खंगाला था। सूत्रों का कहना है कि शुक्रवार को विधायक को मामले से जुड़े सबूत देने के लिए बुलाया था, वहां कोर्ट के बाहर से ही उन्हें हिरासत में ले लिया। इसके बाद टीम उन्हें सोनीपत में उनके आवास पर लेकर आई और फिर अंबाला लेकर चली गई। विधायक सुरेंद्र पंवार को पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के करीबियों में माना जाता है। अयोध्या में पुजारियों के लिए ड्रेस कोड लागू। रामलला की पूजा अर्चना करने वाले पुजारियों के लिए ड्रेस कोड लागू कर दिया गया है। राम मंदिर के पुजारी अब सफेद धोती व पीली चौबंदी में नजर आएंगे। ट्रस्ट की ओर से जल्द ही सभी पुजारियों को ड्रेस उपलब्ध कराया जाएगा। साथ ही रामलला की पूजा अर्चना करने वाले सभी 25 पुजारियों को राम मंदिर ट्रस्ट की ओर से कीपैड फोन दिया गया है। पुजारी राम मंदिर में अब केवल कीपैड वाले फोन का ही इस्तेमाल कर सकेंगे। एंड्राइड फोन के इस्तेमाल पर रोक लगा दी गई है।
शुक्रवार को राम मंदिर ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय ने नए पुजारियों के साथ बैठक कर उन्हें राम मंदिर की आचार संहिताओं से परिचित कराया। इसी क्रम में ड्रेस कोड भी लागू कर दिया गया है। ट्रस्ट की ओर से पुजारियों को तीन सेट गर्मी के लिए व तीन सेट ठंडी के लिए ड्रेस उपलब्ध कराई जाएगी। राम मंदिर में पुजारियों के लिए एंड्रॉयड फोन के इस्तेमाल पर भी रोक लगा दी गई है। ट्रस्ट ने पुजारियों को कीपैड वाले फोन दे दिए हैं। पुजारी राम मंदिर में इसी फोन का इस्तेमाल बात करने के लिए करेंगे, जबकि उनके एंड्रॉयड फोन को मंदिर में बने लॉकर रूम में जमा करा दिया जाएगा। Bangladesh में हिंसक हुआ आंदोलन। Bangladesh इन दिनों हिंसा की आग में झुलस रहा है। सरकारी नौकरियों में आरक्षण के मुद्दे शुरू हुआ विरोध प्रदर्शन देश भर में उग्र रूप ले चुका है। इस हिंसक आंदोलन के चलते 100 से ज्यादा लोगों की जान चली गई है। प्रदर्शन पर काबू पाने के लिए राजधानी ढाका में मोबाइल इंटरनेट सेवाएं बंद कर दी गई है। वहीं देशभर के शिक्षण संस्थानों में ताला लग गया और छात्र अपने घर वापस चले गए हैं। आरक्षण आंदोलन के बीच सरकार ने कहा है कि वह मुद्दे पर बात करने के लिए तैयार है। वहीं प्रदर्शनकारियों का कहना है कि मुद्दे के समाधान तक उनका विरोध नहीं रुकेगा। इस विरोध में प्रदर्शनकारियों को विपक्षी दलों का भी साथ मिल गया है। Bangladesh में जारी हिंसा के चलते भारत, अमेरिका समेत कई देशों ने अपने नागरिकों के लिए एडवाइजरी जारी कर दी है। उधर संयुक्त राष्ट्र संगठन ने भी हिंसा पर चिंता जताई है। ढाका स्थित डेली स्टार अखबार में अर्थशास्त्र के पूर्व प्रोफेसर और विश्लेषक अनु मोहम्मद ने लिखा, इतने बड़े प्रदर्शन के पीछे का कारण यह है कि कई छात्रों को अपनी शिक्षा पूरी करने के बाद अपनी योग्यता के अनुसार नौकरी नहीं मिल पाती।